नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के हूँ एक allopathic medicine named as moxifloxacin eye drops. तो आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा लीफोर्ड कंपनी के मोक्सीफोर्ड आई ड्रॉप की। तो चलिए शुरू करते हैं। मैं बात कर रहा हूँ मोक्सीफ्लॉक्सासिन आई ड्रॉप की, जो कि एक एंटीबायोटिक ड्रॉप है, एंटीबायोटिक मेडिसिन है। तो किन कंडीशन में ये यूज़ की जाती है? ये जो है मुख्य रूप से आँखों में जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ होती है उस ग्रोथ को रोकता है, और साथ ही जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन रहता है आँखों में तो उन इन्फेक्शन को ख़त्म करता है और धीरे बढ़ने से रोकता है और साथ ही ख़त्म भी करता है धीरे धीरे करके। तो ये जो है आँखों में अगर लालिमा है, आँखों आँखें लाल रहती हैं, या फिर जो है आँखों से आंसू आते हैं, आँखों से खुजली इचिंग होती है और साथ ही जलन भी होती है, तो इस टाइप की अगर दिक्कत है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आँखों से आ, कह सकते हैं आँखों में दर्द होता है और आँखें लाल हो जाती हैं, आँखों में भारीपन है, वजन सा महसूस होता है। साथ ही जिन लोगों के आँखों से गंदा गंदा पानी आता है तो वो लोग भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। कीचड़ आता है तो उन कंडीशन में उन दिक्कतों को दूर करने के लिए इस ड्रॉप का इस्तेमाल किया जाता है। तो अब बात कर लेते हैं प्राइस रेंज की। तो ये जो है फाइव एम एल का पैक रहता है, पाँच एम एल का पैक रहता है और कीमत जो रहती है वो सिक्सटी सिक्स रुपीज़ है। छियासठ रुपये की कीमत में आपको ये आसानी से आपको मार्केट में मिल जाएगा। आप अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर से परचेज कर सकते हैं या फिर जो है इसको आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं। तो अब बात कर लेते हैं साइड इफ़ेक्ट की कि क्या साइड इफ़ेक्ट होंगे अगर ये ड्रॉप डालने के बाद में। अगर आप इसको ड्रॉप को यूज़ करने के बाद में अगर आपके आँखें सूखी सूखी महसूस होती हैं, ड्राइनेस अगर आँखों में हो रही है, या फिर जो है आँखों में जलन सी महसूस हो रही है इसको यूज़ कर डालने के बाद में, तो आप जो है इसको न डालें और साथ ही तुरंत ही डॉक्टर को, अपने डॉक्टर से संपर्क करें, उनसे सलाह लें, उसके बाद ही इस ड्रॉप का दोबारा से इस्तेमाल करें। अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, देखते हैं किस टाइप से ड्रॉप जो है इसके अंदर निकलता है। ये जो है इस टाइप से फाइव एम एल का पैक जो रहता है वो निकलता है इस बॉक्स के अंदर, और लीफोर्ड कंपनी का छियासठ रुपये की कीमत में आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा। तो जिन लोगों को आँखों में अगर प्रॉब्लम लग रही है, किसी प्रकार का कोई भी संक्रमण है, इन्फेक्शन है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, तो वो लोग इसका इस्तेमाल एक बार ज़रूर करें। और साथ ही जो है इस ड्रॉप को खोलने के बाद में आपको सिर्फ एक महीने के लिए ही यूज़ करना है, क्योंकि कोई भी आई ड्रॉप्स जो है खुलने के बाद जो है एक महीने तक ही वैलिड रहता है, एक महीने तक ही वो यूज करने लायक रहता है, उसके बाद में जो है वो ख़राब हो जाता है। तो इसलिए इस चीज़ का ध्यान रखें, जब भी आप इसको खोलें तो कहीं पर इसकी डेट डाल लें कि आज इसको हमने खोला है, तो उसके एक महीने तक ही इसका यूज़ करें।
तो दोस्तों, यही था आज का मेरा वीडियो। मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। और दिक्कत के हिसाब से आप इस ड्रॉप को जो है दो से तीन बार दो दो बूंद करके अपनी आंखों में डाल सकते हैं। इसके अलावा कोई अगर अन्य ड्रॉप यूज़ कर रहे हैं तो कम से कम दस से पंद्रह मिनट का गैप करें, उसके बाद में दूसरा कोई ड्रॉप अगर डाल रहे हैं, लुब्रिकेंट वगैरह डाल रहे हैं तो दो से तीन सॉरी दस से पंद्रह मिनट के बाद में उस ड्रॉप का इस्तेमाल करें। तो दोस्तों, यही था आज का हमारा वीडियो। मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और साथ ही अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।